यूं तो मोबाइल इंटरनेट के मामले में भारत अपने पडोसी मुलकों जैसे पाकिस्तान, नेपाल, म्यानमार्ट और श्रीलंका से भी पीछे है लेकिन अधिक जनसंख्यावाले देशों में डाउनलोड की स्पीड में सुधार के मामले में भारत को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है ओकला द्वारा हाल ही में जारी की गई एक रिपोर्ट में इस बात की जानकारी सामने आई है इस रिपोर्ट की माने तो पिछले साल भारत में मुबाइल इंटरनेट की स्पीड में 42.04 सिदी का इदाफा देखने को मिला है जिसके बाद देश में औसत इंटरनेट स्पीड 8.8 Mbps पहुच गई है हाला की भारत यहां भी पाकिस्तान से पीछे ही है क्योंकि इस मामले में पहला स्थान पाकिस्तान का ही है ओकला की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में नवंबर 2016 से नवंबर 2017 के बीच 56.02 सिदी की बढ़ाधरी देखने को मिली वहीं औसत स्पीड भी 13.8 Mbps रही इस लिस्ट में तीसरा नमबर ब्राजील का है जहां मोबाईल इंटरनेट की स्पीड 27.6 फीसदी बढ़ी और इंटरनेट की स्पीड भी 16.2 Mbps दर्च की गई ओकला की इस रिपोर्ट के मताबिक broadband स्पीड में सुधार के मामले में भारत अबबल रहा है साल 2017 के दौरान भारत में broadband की स्पीड में 77 फीसदी की बढ़ाधरी दर्च की गई इसकी औसत स्पीड 18.8 Mbps रही